वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. I am Ichha Mishra और ये वीडियो सीरीज हमारी चल रही है UP PCS mains में जो दो नए पेपर शामिल हुए हैं GS 5 और GS 6। इसका जो सिलेबस है इसको हम कंप्लीट करने का प्रयास कर रहे हैं। हमने GS 5 से शुरू किया है और सिलेबस अगर आप पॉइंट्स में देखेंगे तो सिलेबस के जो पॉइंट्स हैं उन पॉइंट्स के हिसाब से हम चार पांच क्वेश्चंस को हर पॉइंट से डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। और पहला पॉइंट हमारा चल रहा है और हम इस पॉइंट से संबंधित आज पांचवा क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। ये जो सीरीज हमारी है ये बाइलिंगुअल है, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के ही स्टूडेंट्स इससे बेनिफिट ले सकते हैं। एंड आज का क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथ में यूपी पीसीएस के एग्जाम्स जैसे कि PCS, ROA, RO, BEO, इन सभी के लिए क्रैश कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप इनको ज्वाइन कर कर पूरा सिलेबस कंप्लीट कर कर अपना सिलेक्शन अच्छे से प्राप्त कर सकते हैं। साथ में HCS, BPSC और UKPSC के लिए भी कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप इनको भी ज्वाइन कर सकते हैं और लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इनसे संबंधित अधिक जानकारी आपको गिवन नंबर्स पर मिल जाएगी। और अगर आपने अभी तक हमारे free telegram चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो इसे जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको चैनल से संबंधित सभी अपडेट्स ईजिली मिल सके। तो आइए अब हम देखते हैं अपना आज का क्वेश्चन। देखिए पॉइंट हमारा वन ही चल रहा है। पॉइंट क्या है? History, civilization, culture and ancient cities of UP. इसी पॉइंट पर, सिलेबस के इसी पॉइंट पर हम क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। तो इसी से एक क्वेश्चन निकल कर आता है, discuss the role of Uttar Pradesh in the revolution of 1857। आपको पता है हिस्ट्री की बात हो रही है तो मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि जितनी भी हमारी एंशिएंट से लेकर मॉडर्न हिस्ट्री है कहीं पर भी पूछा जा सकता है यूपी के बारे में, क्योंकि यूपी को अगर हम इंडिविजुअली पढ़ेंगे तो हमें हर चीज जो हमने इंडिया के एस्पेक्ट में पढ़ी है उसको हमें देखना पड़ेगा कि उस समय पर यूपी में क्या हो रहा था। जैसे मॉडर्न इंडिया के समय अगर आप एग्जाम्पल लीजिए तो 1857 की जब क्रांति हुई तो उस समय पर यूपी में क्या माहौल था, किसने पार्टिसिपेट किया, कैसा यूपी का रोल रहा, तो उसी में हमारा ये क्वेश्चन है। आपने रिवोल्यूशन ऑफ 1857 पढ़ा होगा, लेकिन अब हमको इसको आंसर करना है उत्तर प्रदेश के इसमें भूमिका से संबंध में। तो अब हम इंट्रोडक्शन में क्या बताएंगे? इंट्रोडक्शन में हम बता सकते हैं कि 1857 रिवोल्ट था क्या, इसके बारे में हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे सकते हैं और जो मेन बॉडी पार्ट है उसमें हम डिटेल से यूपी के रोल को डिस्कस करेंगे। तो इंट्रोडक्शन में हम लिखेंगे कि उत्तर प्रदेश जो है ये सेंटर था अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्यूशन का, और यहाँ पर हम देखते हैं कि मेजर अपराइजिंग हुई थी against the British East India Company. और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उस समय पर एक सॉवरेन पावर के रूप में फंक्शन कर रही थी ब्रिटिश क्राउन के बिहाफ में। ठीक है, तो बेसिकली हमने इंट्रोडक्शन में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में बता दिया और ये भी बता दिया कि इसमें उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण भूमिका थी।
अब हम आते हैं अपने मेन बॉडी पार्ट में। देखिए, आप चाहें तो आप इसको पैराग्राफ में लिख सकते हैं या पॉइंट्स में लिख सकते हैं। तो अब हम स्टार्टिंग से शुरू करेंगे कि जो रिवोल्ट है उसकी शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन को हुई थी और ये कहाँ हुई थी? मेरठ में। मेरठ उत्तर प्रदेश का पार्ट है और हमें ये सारे जो भी उत्तर प्रदेश में इंसिडेंट्स हुए थे सबको यहाँ पर शामिल करना होगा। इसके अलावा कहाँ कहाँ पर इसका विस्तार हुआ इस रिवोल्ट का? लखनऊ में, कानपुर में, बरेली में, झांसी, वाराणसी और प्रयागराज में। यहाँ हम देखते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी को लीड किया था, वहीं पर नाना साहेब और तात्या टोपे ने कानपुर को लीड किया था। ठीक है, इसके अलावा किसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही? जो बेगम ऑफ अवध थी, जिनका क्या नाम था? हजरत महल। इन्होंने लखनऊ में जो रिबेलियंस थे उनका साथ दिया था और वहां पर इन्होंने लीडरशिप रोल निभाया था। अन्य कौन कौन से स्थान थे? एक हो गया मौलवी लियाकत अली, इन्होंने लीड किया था इलाहाबाद में। मौलवी अहमदुल्ला ने फैजाबाद में, खान बहादुर खान ने बरेली में, अजीमुल्ला जो थे उन्होंने फतेहाबाद में, कुंवर सिंह ने जगदीशपुर में और गजाधर सिंह ने गोरखपुर में। तो आपको सबके बारे में, सबके नाम आपको मेंशन करने होंगे और उनके आपको जो स्थान है वो भी बताने होंगे। आप चाहें तो इनकेस अगर आपके पास एग्जाम में टाइम है तो आप ऐसे टेबल बनाकर भी इनके बारे में ऐसे बता सकते हैं कि इन्होंने यहाँ को रिप्रेजेंट किया और इन्होंने यहाँ को। ठीक है, तो इस तरह से आपका एक फिगर भी ऐड हो जाएगा। फिर हम देखते हैं, उसके बाद हम बताएंगे कि कई सारे ऐसे भी रूलर्स थे उस समय पर यूपी में जिन्होंने ब्रिटिशर्स की सहायता की थी, या तो वो न्यूट्रल रहे थे, उन्होंने किसी का सहायता नहीं की थी, या तो उन्होंने ब्रिटिशर्स का साथ दिया था इस रिवोल्ट को कुचलने में। फिर हम बताएंगे कि 5 जून को क्या हुआ था। रिबेल्स ने कानपुर कैप्चर कर लिया था और नाना साहिब को पेशवा डिक्लेयर कर दिया था और रानी लक्ष्मीबाई को डिक्लेयर कर दिया गया था झांसी में रूलर। झांसी का रूलर रानी लक्ष्मीबाई को डिक्लेयर कर दिया गया था और खान बहादुर खान को बरेली का नवाब घोषित कर दिया गया था। तो इस तरह से ये रिवोल्ट हो रहा था उत्तर प्रदेश में। ठीक है, फिर हम देखेंगे, फिर हम थोड़ा सा बताएंगे कि जो ये विद्रोह हुआ था, रिवोल्ट हुआ था, इसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो जड़ें थी उनको हिला दिया था। लेकिन जो हमने पढ़ा है हिस्ट्री में, आपको पता है कि इन लोगों ने दोबारा रिकैप्चर कर लिए थे। वही पॉइंट्स अब हम बताएंगे, उन्हीं को हमें लिखना है यहाँ पर कि अग्रेसिवली इन्होंने रिकैप्चर कर लिया था दिल्ली को और बहादुर शाह को रंगून डिपोर्ट कर दिया गया था। उसके बाद ब्रिटिशर्स ने रिकैप्चर कर लिया था 6 दिसंबर को अठारह सौ सत्तावन में कानपुर को, लखनऊ को रिकैप्चर कर लिया था मार्च अठारह सौ अट्ठावन में। अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश फोर्सेस ने झांसी को रिकैप्चर कर लिया था और जून अठारह सौ अट्ठावन में बाकी जो अन्य जगह थी जैसे कि बरेली, बनारस, प्रयागराज को रिकैप्चर कर लिया गया था। इस तरह से जो पूरा रिवोल्ट था ये जुलाई अठारह सौ अट्ठावन तक पूर्णतः सप्रेस कर दिया गया था। और जो ये रिवोल्ट है अठारह सौ सत्तावन का, उसके बाद हम अंत में बताएंगे कि ये अनप्रेसिडेंटेड था, यानी कि ऐसा कोई भी जो घटना थी इससे पूर्व ऐसी कोई भी घटना नहीं घटित थी ब्रिटिश के पूरे शासन के दौरान। इससे पूर्व कोई ऐसी महत्वपूर्ण घटना नहीं हुई जब इतना बड़ा लेवल का विद्रोह हुआ हो और उत्तर प्रदेश का इस विद्रोह में महत्वपूर्ण स्थान रहा है। इस तरह से हम अपना एंड में लिख सकते हैं। तो कुल मिलाकर हमको इस पूरे आंसर में क्या करना था, जो आपने 1857 का रिवोल्ट पढ़ा है उसमें आपको पता है कि इन्हीं क्षेत्रों में जो यूपी के हैं मेनली यहीं पर रिवोल्ट लिमिटेड रहा था, तो उन्हीं के बारे में आपको लिखना है, लेकिन थोड़ा सा फोकस आपको उत्तर प्रदेश के बारे में करना है। वो जो क्षेत्र थे वो अपने आप उत्तर प्रदेश के थे, इसलिए आपको इसमें ज्यादा मेहनत नहीं करनी होगी, लेकिन चीजों को डिटेल से डिस्क्राइब कर कर कौन सा लीडर कहाँ का था, इस तरह से पॉइंट्स आपको मेंशन कर कर एंड में लिख देना है कि ये जो घटना थी ये अभूतपूर्व थी और साथ में उत्तर प्रदेश ने इसमें एक लीडिंग रोल निभाया था, राइट। इसके अलावा अगर आपके और कोई पॉइंट्स हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। आई विल ट्राई कि मैं उनका बता सकूं कि उसमें क्या आप ऐड ऑन कर सकते हैं या उन पॉइंट्स के बारे में मैं अपना कमेंट देने का प्रयास करूंगी। और इसके साथ हमारा ये कंप्लीट हो गया है आज का। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you so much.